हरो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं सबसे अमीर मंदीर के बारे में भारत का जो सबसे अमीर मंदीर है उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं तो इस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि इसकी तिजोरियों में लगभग 20 से 25 अरब की संपत्ति मौजूद है और इस मंदिर के अंदर का भाग जब खोला गया तब सोना, चादी और बहुत सारे हीरे के भंडार मिले और एक अनुमान लगाया गया कि यहां मौजूद जो संपत्ति है वो एक खरब डॉलर है और मानिता यह भी है कि इस मंदिर के स्थापना जो हुई है वो लगभग 5000 साल पहले हुई थी और मानिता यह भी है कि यहां भारत के अनुशार स्रिक्रिष्ट के बड़े भाई जो बलराम जी थे इस मंदिर में आये थे और पूजा अर्चना की थी तो आप अनुमार लगा सकते हैं कि ये मंदिर जो है कितना पुराना है यह मंदिर किसका है यह मंदिर जो है वो विश्णु जी का है और यहाँ पर विश्णु जी अपने सेसनाद पर सोने की मुद्रा में विराजमान है सोवे हुए हैं अपने सेसनाद पर तो यह मंदिर है विश्णुजी का और यह मंदिर इस मंदिर का नाम क्या है और कहां पर है पूरा वीडियो देखे आपको पूरी इन्फोर्मेशन मिल जाएगी तो यह मंदिर है त्रिवंत पूरम में जो की केरल में है और यह मंदिर जो दुनिया के जो सबसे अमीर मंदिर है उनमें से एक माना जाता है तो भारत का सबसे अमीर मंदिर है त्रिवंत पूरम जो केरल में है और इस मंदिर का नाम है पदमनात स्वामी मंदिर तो जो पदमनात स्वामी मंदिर केरल में है वो भारत का सबसे अमीर मंदीर है तो दोस्तों अगर इंफोर्मेशन अच्छी लगी है तो पीज अपने दोस्तों में शेयर करना और वीडियो को लाइक कर देना ऐसी ही इंफोर्मेशन के लिए आप जूड़ रहे हैं हमारे चैनल पर अगर चैनल पर पहरी बार हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना तो दोस्तों देखने के लिए थैंक यू थैंक यू वर वाचिंग एंड कीप लर्निंग